हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है छठी कक्षा की हिंदी की क्लास में। वैसे स्टूडेंट्स, अभी हम यूनिट टेस्ट थ्री के लिए रिवीजन कर रहे हैं। इसके लिए मैंने पिछले वीडियो सेशन में पाठ आठ, जंगल में फैशन शो, इसके विशेष प्रश्नोत्तर की पीडीएफ फाइल शेयर की थी और उसका हमने अभ्यास भी किया था। आज हम पाठ नौ, नारियल के गुण, इसके प्रश्नों की चर्चा करेंगे, इसके विशेष प्रश्नोत्तर का अभ्यास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला दिया है, नारियल के फल को खाली जगह कहते हैं, सीताफल या श्रीफल, तो उसका उत्तर आता है श्रीफल। फिर प्रश्न दो, फल के ऊपर रेशों की खाली जगह होती है, तो इसके लिए विकल्प दिए हैं पट्टी या गद्दी, तो इसका उत्तर आएगा गद्दी। फिर आगे देखते हैं तीन, इसके फल का भोजन में भी खूब खाली जगह किया जाता है और इसके विकल्प दिए हैं दुरुपयोग या प्रयोग, तो इसका उत्तर आएगा प्रयोग। फिर चार, नारियल का पानी बहुत ही खाली जगह होता है, उसके विकल्प दिए हैं स्वादिष्ट या कड़वा, तो इसका उत्तर आएगा स्वादिष्ट। फिर आगे देखते हैं पाँच, नारियल का पानी पीने से शरीर को खाली जगह मिलती है, इसके विकल्प दिए हैं ताकत या कमजोरी, तो इसका उत्तर आएगा ताकत। अब इसके बाद दिए हैं सही या गलत, तो पहला दिया है नारियल के फल को श्रीफल कहते हैं, तो ये उत्तर सही है, सही। फिर दो दिया है पके हुए नारियल का ऊपरी भाग बहुत मुलायम होता है, तो क्या ये गलत है क्योंकि ऊपरी भाग कठोर होता है। फिर दिया है प्रश्न तीन, नारियल का पेड़ बहुत ऊंचा और टेढ़ा होता है, तो ये क्या होगा, गलत। फिर चार नंबर दिया है नारियल के पेड़ का हर एक भाग किसी न किसी रूप में काम आता है, तो ये सही। फिर नंबर पाँच दिया है नारियल की उपयोगिता के कारण ही इसे कल्पवृक्ष कहते हैं, तो इसका उत्तर सही। फिर दिया है मिलान कीजिए, मिलान कीजिए, पानी को क्या कहेंगे? जल। समान अर्थ वाला शब्द है या तो समानार्थी शब्द भी कह सकते हैं। पेड़, वृक्ष, भोजन, खाना, ताकत, शक्ति, शरीर, तन, छुटकारा, मुक्ति। तो इसके बाद दिए हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला, हर धार्मिक कार्य में किस फल का प्रयोग किया जाता है? तो इसके ऑप्शन दिए हैं आम का, नारियल का या सेब का। तो बच्चों आपको पता ही होगा, इसका उत्तर आएगा नारियल का। फिर प्रश्न दो दिया है, नारियल का कौन सा भाग कठोर और भूरे रंग का होता है? और इसके विकल्प दिए हैं ऊपरी भाग, निचला भाग या अंदर का भाग। तो इसका उत्तर आएगा ऊपरी भाग। फिर प्रश्न तीन दिया है, कल्पवृक्ष किसे कहा जाता है? इसके विकल्प है नारियल को, अनार को, खजूर को। तो क्या उत्तर आएगा इसका? नारियल को। अब है प्रश्न चार, नारियल की लकड़ियों से क्या बनाया जाता है? तो इसका ऑप्शन है फर्नीचर व टोकरियाँ, घरों की छत व चटाइयाँ, क और ख दोनों। तो बच्चों ये सभी नारियल की लकड़ियों से ही बनाया जाता है। तो इसका उत्तर आएगा ग, क और ख दोनों। फिर प्रश्न पाँच, नारियल का पानी कैसा होता है? स्वादिष्ट, बेस्वाद, कसैला। तो इसका उत्तर आएगा स्वादिष्ट। अब बच्चों आते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसको हम कहेंगे आंसर इन शॉर्ट। तो पहला दिया है प्रश्न एक, नारियल के फल को श्रीफल क्यों कहते हैं? तो इसका उत्तर है, नारियल के फल को हर धार्मिक कार्य में प्रयोग किया जाता है, इसलिए हम इसे श्रीफल कहते हैं। फिर है प्रश्न दो, नारियल के पेड़ भारत में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका उत्तर आएगा नारियल के पेड़ भारत में केरल, पश्चिमी बंगाल, मुंबई, गोवा और उड़ीसा में अधिक पाए जाते हैं।
फिर प्रश्न तीन, नारियल का पेड़ कल्पवृक्ष क्यों कहलाता है? तो इसका उत्तर है, नारियल के पेड़ से अनेक उपयोगी वस्तुएँ बनाई जाती है। इस उपयोगिता के कारण ही इसे कल्पवृक्ष कहा जाता है। फिर है प्रश्न चार, नारियल के पेड़ की लकड़ियाँ किस किस काम में आती है? पाठ से संबंधित है ये। तो उत्तर, नारियल के पेड़ की लकड़ियाँ फर्नीचर, फाइबर, टोकरियाँ, घरों की छत, चटाइयाँ आदि बनाने के काम आती है। फिर है प्रश्न पाँच, नारियल औषधीय गुणों से भरपूर कैसे है? तो इसका उत्तर है, नारियल में विटामिन, फाइबर, कैल्शियम, मैग्नीशियम और खनिज अधिक मात्रा में मिलते हैं, इसलिए यह औषधीय गुणों से भरपूर है। अब इसके बाद है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसको इंग्लिश में कहेंगे आंसर इन लॉन्ग। यहाँ आपको विस्तार से उत्तर लिखने होते हैं। पहला है, नारियल का पेड़ हमारे किस किस काम आता है? तो इसका उत्तर है, नारियल के पेड़ का हर एक भाग हमारे किसी न किसी रूप में काम आता है। इस पेड़ की लकड़ियाँ फर्नीचर, टोकरियाँ, घरों की छत, चटाइयाँ आदि बनाने के काम आती है। इसके फल का भोजन में भी खूब प्रयोग किया जाता है। नारियल के पत्ते तथा छाल आदि से तरह तरह की सजावट की वस्तुएँ, रस्सी, जूट की दरिया, गद्दे, साबुन तथा मोमबत्ती आदि बनाए जाते हैं। अब प्रश्न दो, नारियल का फल धार्मिक कार्य के अलावा औषधीय गुणों से भी भरपूर है, कैसे? तो इसका उत्तर है, नारियल के फल का धार्मिक कार्य में तो उपयोग करते ही हैं, इसके साथ ही यह औषधीय गुणों से भी भरपूर है। इसमें विटामिन, फाइबर, कैल्शियम, मैग्नीशियम और खनिज अधिक मात्रा में मिलते हैं। नारियल की गिरी में बादाम, अखरोट और मिश्री मिलाकर प्रतिदिन खाने से मस्तिष्क को ताकत मिलती है। यह शरीर को कई बीमारियों से छुटकारा भी दिलाता है। फिर है प्रश्न तीन, नारियल का पानी पीने से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं? तो इसका उत्तर है, नारियल का पानी पीने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे पीने से शरीर को ताकत मिलती है। यह पाचन शक्ति को ठीक रखता है। हर रोज़ नारियल का पानी पीने से शरीर में पानी की मात्रा बराबर रहती है और शरीर फुर्तीला रहता है।
तो स्टूडेंट, यही हम पाठ नौ नारियल के गुण के विशेष प्रश्नोत्तर की चर्चा पूरी करते हैं और इसी के साथ मैं पाठ दस बादल इसके विशेष प्रश्नोत्तर की पीडीएफ फाइल भी शेयर करूंगी, जो कि आपको लिख लेनी है और उसका अभ्यास करना है, क्योंकि सोमवार से यूनिट टेस्ट थ्री शुरू हो रही है। और दूसरी बात कि आपको यहाँ पेपर एकदम साफ सुथरा और सुंदर अक्षरों से लिखना है। उसमें रोल नंबर, स्टैंडर्ड, सब्जेक्ट, आपका डिवीज़न, डेट, ये सभी आपको लिखना है। तो यही है सेशन हम पूरा करते हैं। Best of luck, thank you.